राधे राधे दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आज की हमारी कहानी का नाम है हिस्सा। अब तुम मायके कभी नहीं जाओगी, कभी भी नहीं। घर में रहो और अपना घर संभालो। अब इस मुद्दे पर मैं दोबारा कोई बात नहीं करना चाहता। मयंक ने माधवी से दो टुक बात की और अपने ऑफिस रवाना हो गया। माधवी वहीं खड़ी खड़ी देखती रह गई। उसकी सास गरिमा जी के लिए भी ये बात बहुत अजीब थी। अपने शांत स्वभाव के बेटे को आज अपनी ही नजरों के सामने पत्नी को डांटते देखा था। मयंक ने कभी भी माधवी को मायके जाने से नहीं मना किया। ये पहली बार था कि मयंक ने उसे इस तरह से जवाब दिया था। नहीं तो इतने दिन से मायके जाने के लिए बोल रही थी, पर वो हर बार टाले जा रहा था, जबकि हर बार तो वो उसे खुद ही मायके छोड़ आता था। आज माधवी जिद पर ही अड़ गई तो मयंक ने जवाब देकर गया। मयंक के जवाब पर गरिमा जी कुछ नहीं बोली, चुपचाप अपने कमरे में चली गई, क्योंकि वो तो जानती थी कि मयंक क्यों मना कर रहा है। इधर सोचते सोचते माधवी वही हॉल में सोफे पर बैठ गई। पिछली बार पापा के छमाही में मायके गई थी, उसके बाद मायके जाना ही नहीं हुआ। ये अलग बात है कि मायके से भी किसी ने फोन करके नहीं बुलाया, पर क्या फर्क पड़ता है, है तो उसका मायके ही ना, मम्मी और भाई सब तो है, फिर मयंक जाने से इनकार क्यों कर रहा है? जबकि पापा थे तो वो कभी मना नहीं करता था, यहाँ तक कि उसके बाद भी उसने कभी मना नहीं किया। सोफे पर बैठी माधवी इन्हीं सब चीजों को सोच रही थी। माधवी की शादी को पाँच साल हो चुके थे। मयंक काफी सुलझे हुए इंसान थे। घर में सास गरिमा जी थी, कभी उन्होंने माधवी पर रोक टोक नहीं की, लेकिन एक ही बात थी जहां वो माधवी को टोकती थी, वो थी मायके जाने को लेकर। माधवी की शुरू से ही आदत थी, मायके पास था तो हर सप्ताह ही मायके पहुंच जाती थी, फिर सुबह से शाम तक वहीं रुककर आराम से आती। मयंक ने कभी इस बात को लेकर उसे रोका नहीं, लेकिन गरिमा जी हमेशा टोकती, बहू ये क्या नियम बना रखा है तुमने, जब देखो मायके चली जाती हो, मुझे तुम्हारा इस तरह हर सप्ताह मायके जाना पसंद नहीं। लेकिन माधवी एक कान से सुनती और दूसरे कान से निकाल देती। गरिमा जी मयंक को कहती तो मयंक भी हंसकर टाल देता, क्या माँ आप भी सुबह जाकर शाम को तो आ जाती है, फिर क्या दिक्कत है, क्यों मना करती हो, जाने दो उसे। इसके आगे गरिमा जी कुछ नहीं कह पाती। यहाँ तक कि जब बेटी नव्या हुई तभी यही हाल था। आज नव्या भी चार साल की हो चुकी थी, लेकिन अभी आठ महीना पहले ही माधवी के पिता की हार्ट अटैक से मृत्यु हो गई। पंद्रह दिन माधवी वहीं रही। उसके बाद हर महीने जो श्राद्ध निकलता था उस पर भी वो गई थी। मयंक भी साथ गया था। लेकिन छमाही के बाद अचानक ऐसा क्या हो गया कि मयंक उसे मायके जाने ही नहीं देता। आजकल मम्मी भी फोन पर ठीक से बात नहीं कर पाती। क्या पता दोनों भाभी मम्मी को ठीक से रखती भी है कि नहीं। ऊपर से मयंक का ये व्यवहार। सोचते सोचते माधवी जब किसी नतीजे पर नहीं पहुंची तो मन ही मन खुद ही निर्णय लेकर खड़ी हो गई। आज तो चाहे कुछ भी हो जाए, मैं मायके जाकर ही रहूंगी। आखिर मुझे अपनी मम्मी और दोनों भाइयों और भाभियों से मिलने का हक है। मयंक इस तरह मुझे नहीं मना कर सकते हैं। सोचते सोचते माधवी कमरे में चली गई और फिर तैयार होकर बाहर आ गई। तब तक गरिमा जी भी बाहर आ चुकी थी। उसे तैयार देखकर गरिमा जी ने पूछा, बहू तुम कहीं जा रही हो? जी माँ जी, मैं अपने मायके जा रही हूँ। मम्मी से मिले हुए बहुत दिन हो चुके हैं, तो उनसे मिलकर जल्द ही आ जाऊंगी। नव्या के आने से पहले ही आने की कोशिश करूंगी। नहीं हो पाया तो आप नव्या को खाना खिला दीजिएगा। कहकर माधवी बाहर की तरफ मुड़ी ही थी कि गरिमा जी ने रोक दिया, बहू तुम अब मायके नहीं जाओगी। सुबह मयंक ने मना किया था ना तुम्हें, फिर क्यों जा रही हो? गरिमा जी की बात सुनकर माधवी खड़ी रह गई। फिर हिम्मत करके बोली, माँ जी मेरी मम्मी पर दुखों का पहाड़ टूटा है। उन्होंने अपना जीवन साथी खोया है। हम लोग उसकी भरपाई नहीं कर सकते, लेकिन कम से कम मैं अपनी मम्मी से मिलकर तो आ सकती हूँ। उन्हें थोड़ी तसल्ली तो दे सकती हूँ। बेटी हूँ उनकी, क्या इतना भी मेरा हक नहीं है? इतने दिन हो चुके हैं मुझे उनसे मिले हुए। हर बार आप लोग कुछ ना कुछ बहाना करके मना कर देते हो, पर आज तो मैं जाकर ही रहूंगी। माधवी जिद पर आते हुए बोली, बहू इतनी जिद अच्छी नहीं होती। मयंक ने मना किया है ना, चुपचाप घर पर रहो, नहीं जाओगी तुम। आज तो मैं जाकर ही रहूंगी। बस कहकर माधवी जबरदस्ती घर के बाहर निकल गई। इधर गरिमा जी को कुछ भी समझ नहीं आया तो उन्होंने मयंक को फोन लगा दिया और ये बात बता दिया कि माधवी जबरदस्ती मायके रवाना हो गई है। ठीक है माँ, मैं देखता हूँ, कहकर मयंक ने फोन रख दिया। इधर कुछ देर बाद माधवी अपने मायके पहुंच गई, लेकिन घर पर तो ताला लगा हुआ था। उसने मम्मी का फोन ट्राई भी किया, लेकिन मम्मी ने फोन भी नहीं उठाया। तभी वहीं पास में रहने वाले उसके चाचा चाची ने उसे देख लिया और उसे आवाज लगाकर बोले, अरे माधवी बेटा, घर पर कोई नहीं है।
इधर हमारे यहाँ आ जाओ। चाचा जी की बात सुनकर माधवी उनके घर चली गई। जब वहां गई तो चाची जी ने चाय नाश्ता परोसते हुए कहा, अरे माधवी बेटा, आज तो बहुत दिनों बाद आई हो, अब तेरी सास की तबीयत कैसी है? चाची जी की बात सुनकर माधवी हैरान होकर बोली, मैं समझी नहीं चाची जी। अरे तेरी सास सीढ़ियों से गिर गई थी ना, इसीलिए तो तू इतने दिनों से नहीं आ रही थी, उसी बारे में पूछ रही हूँ। अब तो तेरी सास ठीक है ना? चाची जी ने उसे समझाते हुए कहा। सुनकर माधवी हक्की बक्की रह गई। भला उसकी सास को कब चोट लगी? आपको किसने कहा चाची जी कि मेरी सास को चोट लग गई है? मैंने तो कुछ नहीं बोला। माधवी हैरान होते हुए बोली। तभी चाचा जी बीच में बोल पड़े, अरे छह माही के दो दिन बाद जब प्रॉपर्टी का बंटवारा हो रहा था और पेपर्स पर तुम्हारे साइन चाहिए थे, उस समय तुम्हारे भाइयों ने ही बताया। हमने तो कहा भी था कि हम मिल आते हैं, लेकिन उन्होंने कहा कि माधवी पर वैसे भी काम का वजन ज्यादा है, ऐसे में वहां जाने से उन्हें परेशानी हो सकती है। प्रॉपर्टी का बंटवारा ये कब हुआ? सुनकर ही माधवी का दिमाग घूम गया। तभी चाची जी बोली, पर एक बात मुझे समझ में नहीं आई माधवी, तूने पूरी प्रॉपर्टी पर से अपना हिस्सा छोड़ दिया, यहाँ तक कि उस प्रॉपर्टी को भी छोड़ दिया जो तेरे पापा ने तुझे ये कहकर दी थी कि ये नाव्या के लिए है। सुनकर ही माधवी कुछ समझ में ही नहीं आ रहा था कि वो क्या करे और क्या बोले। तभी चाचा जी का बेटा वरुण कमरे में आ गया और माधवी को देखकर चुपचाप खड़ा रह गया। ये देखकर चाची जी बोली, अरे वरुण, माधवी आई है, हमेशा तो इसे देखकर खूब हंसी मजाक करता है, आज चुपचाप क्यों खड़ा हो गया? तभी माधवी बोली, चाचा जी मैं चलती हूँ, नव्या के आने का समय हो गया है, माँ जी उसे संभाल नहीं पाएंगी। कहकर वो बाहर आने लगी तो वरुण बोला, रुको माधवी, मैं भी तुम्हें बाहर ऑटो स्टैंड तक छोड़ देता हूँ। कहकर वरुण उसके साथ ही बाहर आ गया और दोनों वहां से पैदल ही ऑटो स्टैंड के लिए निकल गए। ऑटो स्टैंड पर पहुंचने के बाद उससे बोला, माधवी तुम यहाँ क्या कर रही हो? मुझे तो लगा था कि अब तुम मायके ही नहीं आओगी। आखिर तुम्हारे परिवार वालों ने तुम्हारे साथ कितना गंदा व्यवहार किया है। मयंक जी तो बहुत गुस्सा हो रहे थे, यहाँ तक कि तुम्हारे घर पर आकर लड़कर भी गए। आखिर तुम्हारे जीते जी तुम्हारे परिवार वालों ने तुम्हारा डेथ सर्टिफिकेट तक छी। मैं तो ये बात अपने मम्मी पापा को बता भी नहीं पाया।
पर यकीन ही नहीं होता कि ताई जी ने भी उनका साथ दिया अपनी ही बेटी को। कहते कहते वरुण चुप हो गया। उसकी बात सुनकर माधवी के पैरों तले जमीन खिसक गई। तभी वरुण बोला, आज शायद जमीन के रजिस्ट्रेशन के लिए गए होंगे, इसीलिए घर पर कोई नहीं है। अब माधवी को समझ में आ रहा था कि मयंक उसे मायके आने के लिए क्यों मना कर रहा था और इसीलिए आजकल उसकी मम्मी भी फोन पर उसे ज्यादा बात नहीं करती, बस फोन उठाते ही उन्हें फोन रखने की जल्दी होती है। माधवी को कुछ समझ में ही नहीं आया तो उसने अपनी मम्मी को दोबारा फोन लगाया, लेकिन इस बार उसकी मम्मी ने फोन उठा लिया। अरे माधवी बेटा, मैं अभी मंदिर आई हुई हूँ, तुमसे बाद में बात करती हूँ, कहकर वो फोन रखने ही वाली थी कि तभी माधवी ने कहा, मम्मी मंदिर में ही होना तो अपनी मरी हुई बेटी की आत्मा के शांति के लिए भी भोग जरूर लगा देना। सुनते ही कुछ पल के लिए उसकी मम्मी बिल्कुल शांत हो गई। फिर जब दोनों तरफ ही मौन हो गया तो उसकी मम्मी बोली, देख बेटा, मैं मेरे दोनों बेटों के नाम प्रॉपर्टी कर रही हूँ, आखिर तुम्हें प्रॉपर्टी देने का क्या फायदा? प्रॉपर्टी तो तेरे साथ तेरे ससुराल चली जाएगी, आगे चलकर तेरे भाइयों को तेरे बच्चों की शादी में भात तो देना ही पड़ेगा ना। ऊपर से मेरी सारी जिम्मेदारी भी मेरे बेटे ही उठाएंगे, पर तू फिक्र मत कर, तुझे भी कुछ न कुछ तो मैं जरूर दूंगी। मुझे आपका कुछ भी नहीं चाहिए, आप रखिए अपनी प्रॉपर्टी अपने पास। जिस माँ के लिए उसकी बेटी ही मर गई, उसकी प्रॉपर्टी का मैं क्या करूंगी, कहकर माधवी ने गुस्से में फोन रख दिया और वहीं रोड पर रोने लगी। वरुण उसे चुप कराने की नाकाम कोशिश करता रहा। तभी मयंक वहां आ गया। मयंक को देखकर माधवी उसके गले लगकर खूब रोई। तब मयंक ने कहा, बस मैं इसीलिए तुम्हें आने नहीं देना चाहता था, नहीं चाहता था कि तुम्हें ये बात पता चले, पर तुम फिक्र मत करो, मैंने डिसाइड कर लिया है कि मैं इन लोगों के खिलाफ कोर्ट में केस करके ही रहूंगा। नहीं, कोई जरूरत नहीं है उन लोगों पर केस करने की, कुछ नहीं चाहिए मुझे उन लोगों से, मुझे उन लोगों की शक्ल भी नहीं देखनी। सोच लूंगी कि जहां मेरे पापा खत्म हो गए वहीं मेरा मायका भी खत्म हो गया। मेरे लिए मेरा पति और मेरा परिवार ही काफी है। आखिरकार माधवी मयंक के साथ वापस अपने घर आ गई। वह दिन था और आज का दिन है। माधवी कभी मायके नहीं गई। उसकी मम्मी ने आकर उसे खूब मनाने की कोशिश भी की, लेकिन माधवी ने हमेशा के लिए हाथ जोड़ दिए। आशा करती हूँ दोस्तों ये कहानी आप लोगों को अच्छी लगी हो।
तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना और इस कहानी पे आप लोगों की क्या राय है हमें comment करके ज़रूर बताइएगा। हमारी कहानियाँ सुनने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।